आज की रेसिपी है थोड़ी सी स्पेशल क्योंकि आप इसे किसी भी फेस्टिवल में बना सकते हैं। और अभी आने वाली है होली तो होली है रंगों का त्यौहार तो आप बना सकते हैं ये रंग बिरंगी पूड़ियाँ। और खाने वाले भी आपसे पूछेंगे कैसे बनाया। इसे बनाने का तरीका है बहुत ही ज़्यादा सिंपल। कल रात में मैंने बॉईल कर दिए थे आलू और ये चुकंदर यानी कि बीट रूट और उसके बाद मैंने रख दिए थे फ्रिज में और ये एकदम ठंडे हो गए। आलू का पराठा बनाना हो या सब्ज़ी, आलू मैं पहले ही बॉईल करके रख देती हूँ और उन्हें ठंडा कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैं इन्हें फटाफट से छील ले रही हूँ। आलू मैंने बीट रूट के साथ बॉईल किए थे तो आलू भी देखो पिंक पिंक सा हो गया है क्योंकि थोड़ा थोड़ा सा कलर तो बीट रूट का आ ही जाता है। अब सारे ही आलू को हम चार टुकड़ों में कट कर लेंगे। आप चार टुकड़े, आठ टुकड़े जैसे भी कर सकते हैं। मैंने थोड़े से बड़े बड़े से टुकड़े रखे हैं और इन्हें ट्रांसफ़र कर लेंगे एक अलग बोल में। इसके बाद हम चुकंदर को भी छील लेंगे। छील के फिर हम उसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और लेंगे एक मिक्सी का जार। चुकंदर के टुकड़े डालेंगे मिक्सी के जार में और इसे एक पेस्ट सा बना के तैयार करेंगे। तो ये रहा चुकंदर का पेस्ट हमने बना के तैयार कर लिया है। आज की रेसिपी में वैसे बहुत एक चम्मच सा चुकंदर का पेस्ट जो है हम यूज़ करने वाले हैं और बाकी हम किसी नेक्स्ट रेसिपी में यूज़ करेंगे। वैसे मेरे पास दो से तीन चुकंदर पड़े हुए थे तो मैंने सोचा सारे ही बॉईल कर देते हैं या फिर आप इसे गुड़ के साथ खा भी सकते हैं। बाकी की हम प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये मैंने मटर भी ले लिया है, आलू टमाटर जो भी है मतलब मैंने सारा कट करके रख लिया है। कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल, साबुत दो लौंग डालेंगे और साबुत ही चार से पाँच काली मिर्च डालेंगे, दो से तीन तेज पत्ता, हाफ स्पून जीरा, राई और थोड़ा सा हींग। हींग से डाइजेशन बहुत अच्छा रहता है और हरी मिर्च, और मेरे पास पिसा हुआ मिर्च नहीं है ना, इसके लिए मैंने थोड़े से लाल मिर्च भी डाल दिए। लाल मिर्च इस सब्ज़ी में थोड़ा सा देखने में बहुत ही यमी से लगते हैं, टेस्टी से। और ये हरा लहसुन, अदरक और प्याज, ये सारा कुछ मैंने ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा बस पकने तक, मतलब ज़्यादा जलने ना पाए। और मसाले हम ऐड करेंगे तो इसमें हल्दी लिया है मैंने, सब्ज़ी मसाला और थोड़ा सा धनिया पाउडर। इसमें आप लाल मिर्च पाउडर भी यूज़ कर सकते थे, बट आज मेरे पास अभी है नहीं फ़िलहाल, तो इसीलिए मैंने लाल मिर्च जो है साबुत यूज़ कर दी है। इसमें पानी ऐड करके देखिए एक पेस्ट सा बना लिया है और अब इस सब्ज़ी में ऐड कर देंगे और इसे करेंगे अच्छे से मिक्स। सब्ज़ी की खुशबू बहुत ही अच्छी आने लगती है अगर आप पानी में भिगा के ये सारे मसाले डालते हैं तब। और मैंने दो टमाटर कट करके रखे थे, वो ऐड कर देंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर ऐड कर देंगे हम मटर और थोड़ा सा मैगी मसाला। मैगी मसाला स्वाद को और ज़्यादा इन्हेंस करता है।
और ये सारे ही उबले हुए आलू जो मैंने कट करके रखे थे वो भी ऐड करेंगे। खूब अच्छे से सब्ज़ी को मिक्स करेंगे और गैस पे बना रहे हैं तो उसकी फ्लेम को मीडियम रखेंगे जिससे कि ये जलने ना पाए और अच्छे से ये सारा मसाला आलू और मटर में मिक्स हो जाए। स्वादानुसार नमक मिलाएँगे और फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर इसे ढक कर पकने के लिए छोड़ देंगे। फिर इसे ओपन करेंगे और डालेंगे ये कसूरी मेथी। इसको थोड़ा सा हाथों से मसल कर और फिर डालेंगे जिससे कि इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, क्योंकि इसे थोड़ा सा लास्ट में हम ऐड कर रहे हैं ना, पहले से ऐड कर देते हैं तो कसूरी मेथी का टेस्ट नहीं आता। और इसे फिर मैंने बंद करके रख दिया है और अब बनाना चालू करेंगे हम पूड़ियाँ। पूड़ियों के लिए देखिए आटा मैंने नॉर्मल, आज मैंने रोटी के लिए ही आटा लगाया था, आज मैंने इसमें नमक भी नहीं ऐड किया था। और ये कढ़ाई में मैंने घी तैयार किया था तो मैंने सोचा इसी में पूड़ी तल लेते हैं। वैसे मैंने थोड़ी सी गलती कर दी थी, ये सारा घी मुझे हटा के उसके बाद इसे एक बार अच्छे से वॉश कर लेना चाहिए था।
क्योंकि ये जो
बचा वाला घी है ना, इसमें थोड़ी सी घी की खुरचन थी और जब मैंने गैस को ऑन किया तो वो थोड़ी सी ब्लैक ब्लैक होके कढ़ाई में लग गई थी। तब जब वो फिर तेल जो है देखने में अच्छा नहीं लग रहा था, थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक सा, वो अभी आप आगे देखेंगे वीडियो में। तो मैंने बना ली है ये लोई और फिर इसकी पूड़ियाँ हम कैसे तैयार करेंगे वो तो आप अभी आगे देखेंगे। तो मैंने दो लोई बना ली है और आपके पास ये जाली सी होगी ना, हमेशा ही जैसे स्टीम में आप कुछ बनाते होंगे तो वैसी ये सब्ज़ी धुलने के लिए भी ऐसी जाली रहती है सबके घर में। तो ये वाली प्लेट आप देख सकते हो जाली वाली, तो मैं इसी से बनाने वाली हूँ, पूड़ियाँ तैयार करने वाली हूँ डिज़ाइन वाली। तो कैसे तैयार करेंगे देखिए, रोटी सी मैंने बेल ली थी, उसके ऊपर ये मैंने रख दिया, थोड़ा सा मैंने प्रेस कर दिया था इसे और फिर ये उंगली में लेके मैंने इसमें लगा दिया सारा। तो ये जितने डॉट डॉट से हैं ये सारे डॉट रोटी में बन जाएँगे।
आप
आपके पास अगर ऑयल ब्रश है ना तो उससे भी आप ये चुकंदर का पेस्ट जो है उससे लगा के और इस छन्नी में लगा सकते हैं। तो ये देखिए इसे ऐसे उठाएँगे और ये बन गई ना डिज़ाइन। एक टिश्यू पेपर ले लीजिए या फिर साफ़ कपड़ा ले लीजिए, उससे इसे हर बार वाइप कर ले जिससे ये थोड़ा सा क्लीन हो जाए।
उस
उसके बाद अगेन आप ऐसे प्रोसेस कर सकते हैं, मतलब अगेन एंड अगेन जितनी भी पूड़ियाँ आपको तैयार करनी है बस यही प्रोसेस करते जाए और तैयार कर लें ढेर सारी पूड़ियाँ। तो है ना ये एकदम कलरफुल सी रंग बिरंगी पूड़ियाँ, मतलब अभी तो इसमें एक ही कलर है। अगर आपके पास पालक है तो आप ग्रीन कलर भी यूज कर सकते हैं, मतलब रेड एंड ग्रीन। आप होली के लिए तो स्पेशली ये पूड़ियाँ तैयार कर सकते हैं और जो भी खाएगा बोलेगा कैसे बनाई। ऑयल गर्म हो चुका है और मैंने छोटी सी पूड़ी डाल दी है। तो देखिए मैंने बोला था ना घी का थोड़ा सा खुरचन इसमें रह गया था, तो ये कढ़ाई काली हो गई है उसकी वजह से।
तो मैंने इसमें डाल दी है ये पूड़ी और इसे तल लेंगे। तो इसी तरह से सारी पूड़ियाँ वन बाई वन हम तलेंगे और तैयार कर लेंगे एक स्पेशल सी थाली। अगर आपके घर में कोई गेस्ट आ रहे हैं या फिर बच्चे ही हैं, बड़े भी हैं, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मतलब खाने से पहले ही एक एक्साइटमेंट होगा कि वाह कितनी प्यारी सी पूड़ियाँ हैं। और देखने में ये जितनी अट्रैक्टिव एंड प्यारी सी पूड़ियाँ लग रही हैं ना, खाने में उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट थी। तो पूड़ियाँ हमारी तैयार हो चुकी हैं और अब तैयार कर लेते हैं थाली। तो थाली में ये मैंने ली है स्वादिष्ट सी आलू वाली सब्जी जो बहुत ही चटपटी सी बनी है और तीखी भी। और ये मैंने पूड़ियाँ भी तैयार कर दी है। साथ में मैंने ले लिया था थोड़ा सा दही, उसमें काला नमक और जीरा डाल दिया और बन गई हमारी ये रंग बिरंगी थाली। येलो येलो सी सब्जी, वाइट सा दही और ये रंग बिरंगी रेड रेड सी पूड़ियाँ। तो कैसी लगी holispecial ये थाली? बट इसमें अभी थोड़ी सी कमी है, अगर गुझिया होती तो और भी ज़्यादा देखने में ये स्वादिष्ट सी लगती। बट अभी होली के काफ़ी दिन हैं तो गुझिया किसी नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे। तो कैसी लगी आप लोग को ये थाली? अगर आप लोग को ये थाली अच्छी लगी है और आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और आप इस थाली को क्या नाम देना चाहेंगे? मैं तो इसका नाम दे रही हूँ holispecial रंग बिरंगी थाली। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.